बाई कर सकते हैं आज ही की दिन ओफर है फिलकल यह ओफर नहीं मिलने वाला वो बैटरी डालने की जुरूत नहीं क्योंकि यह सोलर से चार्ज होता है 24,000 रुपे के अंदर तो गाईज मात्रो 23,000 रुपे में आप खरीच सकते हैं सेमसंग पैनस्वानिक और एलजी जैसी ब्रैंड के टीवी जाने की 43 इंचेज 4K UHD LED TV मात्रो 23,000 में भारे डिसकाउंट पर यह टीवी मिल रहे हैं यह जाहे तो आप बाई कर सकते हैं वीडियो की डिस्क्रिप्स में लेंके बहुत सारी डीजिल बाकी है वीडियो में बने रहिएगा आपको पूरा का पूरा बताऊंगा डीटेल्स और कौन सी LED आपके लिए बैस्ट हो सकते हैं उसके बारे में बताऊंगा वीडियो की पास है यह TV आपको मिलता है 23000 में बहुत जल्ले आपको बताऊंगा वीडियो के सत बने रही है चलिए वीडियो फड़ा आपके लिए बैस्ट हो सकता है तो चलिए करतें स्टार्ट तो सबसे पहले यह देख लीजिए LG की जो LED है वो और मैंने अपने जो फोन के अंदर भी चीजे हम बात में बात में डिसकस करें गए LG का यह TV आप देख सकते हैं Sam TV आपको यहाँ पर साइड में एक डिस्प्ले शो हो रहा होगा और यही TV हमने यहाँ पर भी ओपन करके रखा हुए LG का यही TV है और 4K LED है 43 इंचे LED है और आप देखिए नीचे थोड़ा है आपर स् आपको 24,000 रुपे के अंदर 24,000 के अंदर यह TV आपको मिलता है जो कि 43 इंचेज LED टीवी है यह हो गया LG का अब थोड़ा साम आगे चलेंगे और आपको बताएंगे कि और किस LED वे आपको क्या क्या डिसकाउंट मिलता है सबसे पर इसके फीचर्स के बारे में बात कर लेते ह क्योंकि फीचर्स बहुत जरूरी है डिसकस करणा यह है LG का 4K UHD 43 इंचेज LED टीवी है यह आता है AI Think Q के साथ पांच साल के अपग्रेडेशन के साथ आता है पांच साल तक आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं जो कि 2027 तक इसका सब्वेर और UI User Interface भी आप इसको अपडेड कर रहेंगे अब आगे बढ़ते हैं अपर HDR 10 Pro का सपोर्ट मिलता है HDR मतलब हाई जो क्वालिटीज प्रोवाइड करती है टीवी की डिस्प्ले यानि की Color Resolution, Contrast Ratio और भी बहुत सारी चीजे है जो की Color को मैच्चॉर करती है और अच्छी क्वालिटी पर्डियूस करती है यह या फिर कुछ भी आप एकसेस कर सकते हैं चाहे तो आप एज़ इसको PC मॉनिटर के तोर पर यूज कर सकते हैं अच्छे से यह फ्रेम रेट भी पर रियूस करेगा उसी के साथ आपको आउटबूड भी काफी बहतर प्रोवाइड करवाएगा उसके लाब यहाँ पर इस टीवी के इंदर बहुत ही क्वीक वीडियो बना रहा हूं शॉट में आपको बताऊंगा क्या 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 फीचर से मल्टीपल आपको कॉंटेंट देखने को मिल जाता है जो कि यहाँ पर आपको मिलता है ऑन डिस्प्लेइग उस की बात करो यहाँ पर वैब ओस जो की सेम काफी क्वी बेखने में और जब प्ले करते हैं उसमें पहुत ही लो आपको देखने को मिल जाता है मिल जिस्जे क्या की लिए को है कर लग क्रेडिट काड और एक हजार का डिसकाउंट कूपन एपलाई करना मत भूलिएगा आपको हाथ हो हाथ वहाँ पर डिसकाउंट देखने को मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं सेकिन एलिडी की उससे बहले आपको बता दू किसमें पोर्ट क्या क्या चीज़ हैं आपको पोर्स बिल जादी है Google Play और सारी के सारे आपको यहां पर अप्लिकेशन देखने को मिल जाते हैं यानि कि Google Play भी है यहां पर उसमें आप एप्लिकेशन इंस्ट्ल कर सकते हैं अधर वाइज आपको बता दो यह वेब वेश पर बेस्ट एलिडी टीवी है यानिकि वेब ओएस है तो मैं अगर open करता हूँ अपने tablets के अंदर आपको बता देता हूँ कि इसके price में कितना आपको difference देखने को मिलता है वैसे TV काफी बैतर है, brand काफी बैतर है, 43 inches, 4K, UHD LED TV है, यह भी ultra HD TV है और quality wise और एक चीज़ में खास भी है वो आपको मैं आगे बताऊँगा, इस TV को अगर 24,000 के आसपास 1000 का discount है और 4700 के आसपास इसमें credit card से cashback मिल जाता है, यानि कि 24,700 के आसपास यह भी same price में बिलती है, वैसे actual prices की जो बात करें, तो यहाँ पर 30,000 है, 30,000 के TV मातर 24,000 उपे मापको मिल रहे है, 66,000 के भारी भरकम discount के साथ, वो भी brand warranty, brand की quality और brand का trust, यह सबी ची 23 है, UHT, Ultra HD TV है, और आपको बता तो इसमें ports की 3 HDMI ports इसमें भी देखने को मिल जाते हैं, और 2 USB port मिलते है, 20W output sound है, बाकि Wi-Fi, Bluetooth जैसी सारे की सारी connectivity मिल जाती है, इसमें OS जो है, वो Tizen है, इसका personal OS है, जो कि Samsung produce करता है, वो ही, अब थोड़ा आगे बात कर लेते हैं, इसमें जो चार्ज होता है, आपकी जो indoor lights है, उससे भी चार्ज हो जाएगा, और अगर चाहें, तो आप सूरज की किरन होती है, उससे भी चार्ज आप कर सकते हैं, solar से भी चार्ज कर सकते हैं, इसके पीछे छोटा सा पैनल है, उससे easy चार्ज हो जाता है, इसमें आपको बैटरी डालन की जरूरत नहीं है यह काफी option अच्छा लगा है मुझे इस टीवी के अंदर बाकी अच्छे आपको यहाँ पर application देखने को मिल जाती है Samsung Tizen OS है speaker 20 watt का output sound है बाकी सारे के सारे quality और motion sensor HDR यान की high dynamic range है contrast inherence है सारे के सारे basic है क्योंकि आपको बता दो कि अगर UHD LED है तो काफी अच्छा आपको पैनल यहाँ पर देखने को मिलता है बट यहाँ बेजर लेस सारे का सारे LED है इसकी प्राइस भी आपको मैंस साइड में आपर mention कर दी है मात्र इसकी जो प्राइस है 24,000 रुपे है आप बाय कर सकते है आज ही की दिन ओफर है फिल कर लिए ओफर नहीं मिलने वाला स्विच करते हैं next LED पर क्योंकि top 3 LED हम लेकर आए थें काफी कम प्राइस के अंदर तो यह है panasonic का LED इसकी प्राइस है 39,000 के आसपास यह भी आप देखिए यहाँ पर 4K Ultra HD यानि कि UHD LED TV है यह भी 43 इंचेज LED है और Google इसमें आपको Google मिलेगा यानि कि यह Google Assistant पर वर्क करता है सभी में आपको voice command मिलता है बट Google Assistant नहीं मिलता एक में Alexa है जैसे कि Samsung उसमें Alexa मिलता है और जो LG था उसमें अलग से उसका personal search command वाला option आपको देखने को मिलता है बड़ यहाँ पर बता दूँ इसमें आपको Google Assistant मिलेगा दो USB port 3 HDMI port एक ARC का support है यहाँ पर आपको Bluetooth की connectivity है उसी के साथ Wi-Fi built-in है यहाँ पर 20 Watt का output sound, Dolby Digital Audio और Audio Booster भी देखने को मिलते हैं अलग-अलग modes मिल जाएंगा आपको बहुत सारे preloaded application है और यहाँ पर 4K Studio Color उसी के आपको बता दूँ इसमें जो खास मोटी-मोटी जो पाते हैं कमपनी बताता है वो Google Assistant है, डॉल बे ओडियो है यहाँ पर आपको मिल जाता है Hexa, Chrome Driver, 4K Studio Color engine यान की Quality और बहुत आपको मिलने वाली जैसे Panasonic को आप सभी को बताईए, Quality-wise कोई compromise Panasonic नहीं करता है, MIMC का support है HDR10 है, आप Scaling है, True Color है और 4K पिक्चर जो एंजन है उससे आपको Quality-to-Best मिलने वाली है, Pre-Loaded Application है, जो Basic जो Android TV होते हैं, जो Google-based होते हैं, सार अगा सारा इंटरफेस, Same-to-Same आपको मिलने वाला है, Time-to-Time आपको Upgrade भी देखने को मिलेगा, Dolby Audio है और Audio Booster भी है, अगर आप चाहें त Next Level तक लेकर जा सकते हैं, इसको भी आप Chromecast और अपने डिस्प्ले आप शेयर कर सकते हैं, टीवी के अंदर जो की Normal Features आजकल हर किसी में होता है, Quality-wise अच्छी है, इसमें भी आपको L.E.L.L.M का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, Auto Low Legacy Mode आपको इसमें देखने को मिलता है, अगर इसकी भी हम प्राइजिंग की बात करें, तो जो Panasonic अभी 29,000 की प्राइज है, आप उपर देख लीजिए, 29 के आसपास यहाँ प्राइज है, जब हम कंप्यूटर में ओपन करते हैं, तो आप प्राइज शो नहीं करता है, डिस्काउंट शो नहीं कर रहा है, पर इसमे लोडेट, फुली अपग्रेडेशन के साथ यह तीवी आपको देखने को मिल जाते हैं, काफी बैतर ब्रेंड के साथ, काफी बैतर क्वालिटी के साथ, काफी अच्छे प्रोडक्ट आपको देखने को मिलते हैं, इस प्राइज में, यानि की लगभग लगभग 24,000 की ये TV आपको मिल जाते हैं, अगर आप LED TV भाय करना चाहते हैं, तो फटा बढ़ जाए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर लिंक दे रखा है, वहाँ पर चेक आउट कीजिए, आपको डिस्काउंट हाथो हाथ मिल जाएगा, मिलते हैं नेक्स वीडियों आपना ख्य लखें, टेक केर, जैहिंट